गरोप शेत्र में हुई बारिश से किसानों के चैरे खिले गरोप नगर सहित आजपास के इलाकों में बारिश सावन मास के बुधवार को दोफर बात शाम तक बारिश की जड़िया लगी रही बारिश से किसानों के खिले चेहरे पसलों के लिए जीवन दान मय बारिश साबित हुई किसानों दुआरा खेतों में दवाई खिड़काव और कुर्पा निकाल कर निंदाई गुड़ाई कर खेतों को खर पतवार से मुक्त कर दिया था उसके बारिश का इंतजार था लंबी खेत के बारिश से किसानों के चेहरे पर मुस्कान आई है बुदवार दोपर से बारिश शुरू हुई जो शाम तक जारी रही सुबह से तेज गर्मी और बादल चाय रहे दोफर तीन बजे से बुदवान्दी के साथ तेज बारिश में मुसम ने ठंड़क घोल दी और गर्मी से रहात मिली लंबे समय की खेंच के बाद बारिश सभी फसलों के लिए हावन में घी के उपयोग के समान फसलों के लिए बारिश की जरूत थी जो भुदवार को पूरी हुई इधर मुसम एज्ञानिकों का कहिना है कि लगातार कम दवाव का शेत्र बना हुआ है आने वाले साथ दिनों तक शेत्र में बारिश के संकेत दिये है गरोड समवाद दाता जीवन साकला की रिपोर्ट